स्वागत है आप सभी का एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं हिमांशु जोशी और आप देख रहे हैं HJ VISUALFX। आज हम बात करने वाले हैं Face Retouching की। तो Photoshop में अगर आप FaceRetouch करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे हम किसी भी फेस से स्पॉट और पिंपल्स को हटा के फेस को एक क्रीमी लुक, एकदम स्मूथ लुक देते हैं, कैसे हम फेस को टोन करते हैं। तो ये वीडियो उसके बारे में होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले Photoshop ओपन कर लेंगे। ये Photoshop सीसी 2018 है जिस पर मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं फ़ोटो ऐड कर लेता हूँ। तो ये मेरे पास एक इमेज है जिसमें आप देख रहे हैं काफ़ी स्पॉट हैं, काफ़ी पिंपल्स इसमें नज़र आ रहे हैं। तो इसको हम रिटच करेंगे, इसको हम एकदम स्मूथ लुक देंगे। तो इसको करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसको थोड़ा जूम कर लेंगे और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे स्पॉट हीलिंग ब्रश टूल। और यहाँ से जो ज़्यादा स्पॉट हैं, जो ज़्यादा ज़्यादा पिंपल्स हैं, बहुत बड़े पिंपल्स हैं, उनको हम इस तरह से रिमूव कर लेंगे। तो यहाँ से आपको जो भी आपका जो पिंपल्स हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े अगर हैं, काफ़ी बड़े अगर स्पॉट हैं, तो उनको इस तरह से रिमूव कर लीजिए। इस तरह से रिमूव करने के बाद, तो इस तरह से रिमूव करने के बाद सिंपली आपको इसको डुप्लीकेट बना लेना है एक। तो कंट्रोल जे प्रेस करेंगे, एक डुप्लीकेट लेयर बन जाएगी। और सेम इसके साथ साथ कंट्रोल आई प्रेस करना है तो इन्वर्ट हो जाएगा। इतना करने के बाद यहाँ पे जो नॉर्मल है उसको हम कर लेंगे विविड लाइट। और यहाँ से हम फिल्टर में जाएंगे, अदर में जाएंगे और यहाँ से हाई पास पे क्लिक कर लेंगे। तो हाई पास पे क्लिक करते ही इस तरह से एक विंडो ओपन हो जाएगी हाई पास की, जिसमें नीचे रेडियस दिया गया है। तो इस तरह से आप एडजस्ट कर लीजिए। यहाँ पे आपको सामने देखना है अपनी फ़ोटो को स्मूथ रखने के लिए। यहाँ पे आप जितना मर्जी आप इस तरह से आप दे सकते हैं आपकी फ़ोटो के अकॉर्डिंग, जिस हिसाब से भी आपकी फ़ोटो स्मूथ हो जाए एकदम। यहाँ पे थोड़ी ब्लरी होगी, इसको आपको ध्यान नहीं देना है, सिर्फ आपको स्मूथनेस देखनी है। इस तरह से अभी आप देख रहे हैं काफ़ी, अभी भी काफ़ी डार्क है, तो इस तरह से आप एडजस्ट कर लीजिए अपने अकॉर्डिंग। मैं फ़िलहाल इस फ़ोटो के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इस तरह से एडजस्ट करने के बाद सिंपली हमें ओके कर लेना है। इतना करने के बाद वापस हमें फ़िल्टर में जाना है, ब्लर में जाना है और यहाँ से गॉसियन ब्लर को क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर हमारे पास एक विंडो आ गई गॉसियन ब्लर की, और यहाँ इसको भी हमें इस तरह से एडजस्ट कर लेना है जिस हिसाब से भी आपको लगे फेस एकदम रिटच हो गया है। तो यहाँ पर अभी इतना ठीक है। इतना करने के बाद सिंपली ओके कर लेना है। अभी आप देखेंगे ये जो हमारा Retouching है, जो हमने अभी इसमें ब्लर और हाई पास अप्लाई किया, वो पूरी फ़ोटो में आ रहा है, आईज़ में भी आ रहा है, हर जगह पर आ रहा है। तो इसको हमें सिर्फ जो हमारी स्किन है उसमें करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमने लेयर वन सेलेक्ट किया हुआ ऑलरेडी, जो हमारा कॉपी लेयर था।
स्पेस के साइड में एक हमें की मिलेगी ऑल्ट जी आर की, उसको प्रेस करे रहना है और उसके साथ साथ यहाँ पे मास्क को क्लिक करना है, तो इन्वर्ट सिलेक्शन हो जाएगा। इतना करने के बाद यहाँ से हमें ब्रश टूल सेलेक्ट कर लेना है और ब्रश टूल सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप देखेंगे जो फोरग्राउंड कलर है उसको हमें वाइट रखना है, तो फोरग्राउंड कलर एकदम वाइट होगा। इतना करने के बाद सिंपली ओके कर लेना है। ओके करने के बाद इसको थोड़ा जूम कर लेना है और यहाँ से इसका साइज़ थोड़ा बढ़ा लेना है। अभी यह ध्यान दीजिए, मैंने ब्रश सेलेक्ट किया हुआ है। ब्रश में आप देखिए ब्रश टूल हमने सेलेक्ट किया हुआ है। तो यहाँ से इस तरह से हमें जो हमारी स्किन है उसको इस तरह से पेंट करना है। सिर्फ स्किन को पेंट करना है, हमें आइज़ को, हमारे हेयर्स को, इनको पेंट नहीं करना है। इस तरह से थोड़ा टाइम देके आप इसको पेंट कर लीजिए अच्छे से। जो डार्क एरियाज़ हैं, जो हमारे शैडो है, उसको हमें इस तरह से पेंट नहीं करना है। अगर शैडो में ज़्यादा पेंट करेंगे तो एकदम उड़ जाएंगे, उभर जाएंगे। तो हमें सिर्फ इस तरह से अच्छे से पेंट कर लेना है इसको। तो इस तरह से पेंट करने के बाद अब आप ये देखिए फेस काफ़ी अच्छे से रिटच हो गया है। तो इस तरह से आप FaceRetouch कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि यहाँ पे स्किन का जो टोन है वो नेचुरल नहीं है, तो इसके लिए आप यहाँ से ऑपेसिटी को थोड़ा कम कर सकते हैं इस तरह से, ताकि जो फेस टोन है वो नेचुरल आ जाए। तो यहाँ पे अभी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बिफोर और आफ्टर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये इस तरह से पहले था, काफ़ी स्पॉट थे फेस में, काफ़ी पिंपल्स थे, और उसके बाद हमने जब इसको रिटच किया तो इस तरह से एकदम स्मूथ हो गई है स्किन। तो ये है बिफोर एंड आफ्टर, ये बिफोर और ये आफ्टर। तो काफ़ी अच्छे से रिटच हो गई है। तो इस तरह से आप भी अपनी फ़ोटो को रिटच कर सकते हैं सिंपली इस तरह से टूल्स का यूज़ करके। तो आज के लिए इतना ही। होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो please like, share and subscribe.